Hello all the CA foundation students, as you all know आपका फाउंडेशन का एग्जाम खत्म हो चुका है। अब आपके दिमाग में आ रहा है what after CA foundation. बहुत लोगों के दिमाग में नहीं भी आ रहा होगा, रिलैक्स करने का मन कर रहा होगा, बट मुझे जितना मार्केट रिव्यू करके पता चला और आपके जो मैसेजेस से पता चले कि सर आपको आपके लॉ के लेक्चर चाहिए सीए इंटर में, क्या प्राइस है, कौन से मोड में रहेगा, कैसे बुक कर सकते हैं, तो मुझे ये बात समझ में आई कि अब फाउंडेशन स्टूडेंट को दिमाग में चल रहा है कि अब इंटर में कैसे करना है। तो इसी डिस्कशन के लिए मैंने आज ये वीडियो बनाया है। इस वीडियो को मैंने दो कैटेगरी में डिवाइड किया है। What after CA foundation, पहली कैटेगरी ये है कि जो स्टूडेंट कॉन्फिडेंट इनफ है कि भाई मैं पास हो जाऊंगा CA Foundation मेरा, या तो मैं जस्ट पास हो जाऊंगा या तो मैं अच्छे मार्क्स से पास हो जाऊंगा, इन ऑल मैं पास हो जाऊंगा। दूसरी कैटेगरी वो है जो बच्चे डाउटफुल हैं, जिनका कुछ एकाध पेपर, चारों में से कोई एक पेपर अच्छा नहीं गया और वो डाउटफुल है, शायद वो पास हो भी जाए, शायद वो पास ना हो, यानी कि उनको ये क्लैरिटी नहीं कि मैं पास हो ही जाऊंगा। तो उनके लिए मैं बाद में बात करूंगा। सबसे पहले मैं इनके लिए बात करता हूं जो कॉन्फिडेंट इनफ है कि हाँ सर हम CA Foundation क्लियर हो जाएंगे, आप हमें बताइए कि हमें क्या करना है। तो आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा कि अगर आप लोग ऐसे स्टूडेंट हैं जिनने बीकॉम, बीबीए आप जो साथ में कोर्स करते हैं पैरेलली, अगर आप रेगुलर कॉलेज वाले स्टूडेंट हैं, बराबर है, आपको रोज कॉलेज जाना पड़ेगा। बहुत कॉलेज वाले नाटक करते हैं कि मिनिमम परसेंटेज अपने को इतना चाहिए ही, फिर उनके असाइनमेंट, फिर उनके टेस्ट वगैरह वगैरह रहते हैं। आपको सिंगल ग्रुप के लिए मेरी पर्सनल एडवाइस है कि आप सिंगल ग्रुप के लिए ही CA Intermediate फर्स्ट ग्रुप के लिए आप अप्लाई कर दें। ये हो गई पहली बात। मेरी एडवाइस और ऐसी रहेगी कि बेटर ये होगा कि अगर आप ये कॉलेज का टंटा दूर ही रखें साथ में, क्योंकि क्या है कॉलेज में बहुत सारी ऐसी चीजें चलती रहती है। अगर आप प्राइवेट भी करते हैं ना अपना बीकॉम, बीबीए व्हाटएवर, तो आपकी डिग्री में कहीं पे भी ये लिखा नहीं आता कि इस स्टूडेंट ने प्राइवेट करके बीकॉम या बीबीए किया है। तो कॉलेज की चीजें थोड़ी दूर ही रहे सीए कोर्स के साथ, कोई भी प्रोफेशनल कोर्स के साथ, तो बेहतर रहती है। जैसे जब मैंने सीएस किया था तो मैंने अपनी कॉलेज की चीजों को थोड़ी सी साइड ही रखा था। ठीक है सर, समझ में आ गया। अब दूसरे ऐसे कैटेगरी के हैं रिलैक्स मोड वाले स्टूडेंट। रिलैक्स मोड यानी कि कोई दिक्कत नहीं, कोई हड़बड़ी नहीं है अपने को, ना अपने को घर का कोई प्रेशर है कि भाई जल्दी जल्दी करो, आराम से एकदम आप करना चाहते हो सिंगल ग्रुप, आराम से पहला ग्रुप करो, आराम आराम से पहले सिंगल ग्रुप दो, फिर आराम से करो, कोई दिक्कत नहीं है। अब रिलैक्स मोड स्टूडेंट के लिए मैं क्या बोलता हूं, क्या होता है जब भी आप CA Foundation क्लियर करते हो ना, आप कोई से भी स्टूडेंट हो, आप एवरेज स्टूडेंट हो मेरे जैसे, अगर जैसे मैं एवरेज स्टूडेंट था, आप पढ़ने लिखने वाले स्टूडेंट हो या आप रैंकर वाले, एकदम एक होता है ना बीच का लेवल पढ़ने लिखने वाला, एक होता है रैंक लाना मेरिट में आने वाले। तीनों की क्या होती है, जैसे वो फाउंडेशन क्रैक करते हैं ना, ऐसा लगता है अरे अब तो झंडे गाड़ देंगे, ये है वो है। कोई भी प्रोफेशनल कोर्स का एंट्रेंस कोर्स जब निकालते हो ना तो आप एकदम बूस्टेड अप होते हो, चारों तरफ पॉजिटिव माहौल रहता है, अरे मेरा लड़का तो CA Foundation का एग्जाम क्रॉस कर लिया वगैरह वगैरह, चलते रहती है सारी चीजें। तो उस वक्त आप ना जोश जोश में बोथ ग्रुप का डिसीजन ले लेते हो। जब आप अल्टीमेटली क्लास करते हो ना, जब आप उतरते हो उस चीज में, तब अपने को समझ में आता है कि एक्चुअल में अपनी कैपेसिटी कितनी है। हर एक व्यक्ति की, हर एक स्टूडेंट की अपनी एक कैपेसिटी होती है। तो पहले ही मैंने ये कर दिया कि भैया जो रेगुलर वाले कॉलेज जाने वाले हैं आप सिंगल ग्रुप करें, जो रिलैक्स मोड वाले हैं आप भी सिंगल ग्रुप करें। अब इसमें एक मिथ है मार्केट में कि अगर आप बोथ ग्रुप करते हो और आपके बोथ ग्रुप एक साथ निकल जाते हैं तो आर्टिकलशिप अच्छी मिलती है, बिग फोर में मिलती है, अच्छी जगह मिलती है। ये मिथ आप अपने दिमाग से निकाल दीजिए। मुद्दा ये है कि आप कितने कैपेबल हैं। मुद्दा ये नहीं कि आपने सिंगल ग्रुप क्लियर करके रखा है कि बोथ ग्रुप क्लियर करके रखा है, आप कितने कैपेबल है उस हिसाब से आपको ट्रेनिंग में लिया जाता है। ये बात आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए। हाँ, कहीं ना कहीं एक ये वाला फैक्टर रहता है कि जो बोथ ग्रुप क्लियर रहता है तो जो फर्म है वो ये सोचती है कि भाई ये छुट्टी नहीं मांगेगा, ये रेगुलर रहेगा अपने केस में। लेकिन मैं आपको ऐसे 36 फर्म दिखा सकता हूं जो सिंगल ग्रुप वाले को अपने यहाँ रखे हुए हैं, उनको छुट्टियां भी देते हैं, वो मैनेज भी करके लेते हैं। बिग फोर में भी आपको ऐसे लोग दिखेंगे। क्यों? क्योंकि उन लोगों के अंदर वो काबिलियत है। तो जो ट्रेनिंग देने वाली जो फर्म्स होती है ना, आप ये ना देखें कि वो आपको इस प्रकार से लेती हैं कि आपका बोथ ग्रुप क्लियर है तो इसको मैं लूंगी, कि इसका सिंगल ग्रुप क्लियर है तो मैं इसको नहीं लूंगी ना। उनको आपके काम से मतलब है, उनके आपको, उनको आपकी स्किल से मतलब है कि आप कितनी अच्छी तरीके से उनके काम को हैंडल करते। अभी क्या मतलब, जो बंदा बोथ ग्रुप मान लो क्लियर भी कर लिया है, उसको एक्सेल ही नहीं चलाना आता, एमएस एक्सेल चलाना ही नहीं आता है, वो क्या करेगा उस बिग फोर में और अच्छी फर्म में काम करके। तो वो जब इंटरव्यू लेते तब ये पूछते हैं कि आपको क्या-क्या काम करने आता है, बराबर है, कितनी अच्छे से आप काम हैंडल कर सकते वो है। तो ये मिथ आप अपने दिमाग से दूर रखिए। ये मार्केट में मैं ईमानदारी से बोलूं, अगर बोथ ग्रुप का एक साथ एडमिशन लेने के लिए ये बातों को सामने रखा जाता है, बट ये इतनी मैटर करती नहीं है। और मेरे जितने भी फेस टू फेस स्टूडेंट्स हैं, आपने कभी उनसे नहीं सुना होगा कि सर ने ऐसे बताया कि ये ट्रेनिंग, उनने हमेशा यही बोला होगा कि तुम काबिल बनो, चीजें अपने आप सही हो जाएगी। अरे वो बोलता है ना आमिर खान, आमिर खान बोलता है ना सफलता के पीछे मत भागो, काबिल बनो, सफलता अपने पीछे अपने पीछे अपने आप आएगी। तो आपको काबिल बनना है, ठीक है। ये पढ़ाई लिखाई अपनी जगह चलती रहेगी, लेकिन ये किताबी कीड़ा मत बनिए, मार्केट के मिथ को समझिए और काबिल बनिए, ठीक है जी। चलिए ये एक बात हो गई। तो ये सिंगल ग्रुप वाले आप टेंशन ना ले बाबा, ठीक है। और अपनी कैपेबिलिटी भी होती है ना, आठ सब्जेक्ट हैं फाउंडेशन में, अपने को दो ऑब्जेक्टिव थे, दो डिस्क्रिप्टिव थे, यहाँ पे आठ के आठ डिस्क्रिप्टिव है। तो अपनी अपनी कैपेबिलिटी के हिसाब से आप आराम से चलिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब अगर मैं बात करूं एआईआर वाले जो स्टूडेंट थे, भाई मतलब इनका सपना हो गया था जिस दिन ये फाउंडेशन में एंट्री लिए थे कि भैया हमको ऑल इंडिया रैंक लाना है, तो फाउंडेशन में तो ऑल इंडिया रैंक बंद कर दिया ICAI ने। और कुछ ऐसे हैं कि भैया मेरे को एआईआर नहीं लाना है, हम टाइम सेवर वाले, हमको जल्दी सीए बनना है, मतलब रैंक से कोई मोह नहीं है, हमको जल्दी जल्दी बस ये पढ़ाई लिखाई खत्म करके सेटल होना है, कमाना धमाना है। थोड़ी जिम्मेदारी वाले कुछ बच्चे होते हैं, कुछ जिम्मेदारी नहीं, कुछ फास्ट होते हैं कि भाई खत्म कर रहे हैं। आप लोग के पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपको अगर रैंक लाना है और आप टाइम सेव करना चाहते हो, डेफिनेटली आपको बोथ ग्रुप के लिए अपीयर करना पड़ेगा। सर अब क्या स्ट्रेटेजी रहेगी, सिंगल ग्रुप अगर करना है तो कैसे आगे बढ़े और बोथ ग्रुप अगर करना है तो क्या स्ट्रेटेजी रहेगी, ये स्ट्रेटेजी नीचे है। बट आप दोनों के लिए, चाहे आप सिंगल ग्रुप दो चाहे आप डबल ग्रुप दो, नवंबर 2021 में आपके लिए कॉमन पॉइंट है भैया रिलैक्स करिए, पंद्रह पंद्रह से तीस दिन के टाइमलाइन आप ले लो। कई लोग प्लान करके रखते हैं मैं मामा यहाँ जाऊंगा, मैं नानी यहाँ जाऊंगा, एग्जाम खत्म होए, पेरेंट्स वेट करते रहते कि इसका एग्जाम खत्म हो तो हम होकर आए। एक छुट्टियों वाला एक अपना प्लान रहता है, बिल्कुल ये छुट्टी ले। आपको इसके रिगार्डिंग, छुट्टी के रिगार्डिंग अलग अलग वीडियो मिलेंगी, अलग अलग टीचर एक अपनी अलग बात करती है कि भाई आपको बोथ ग्रुप देना है तो आप इमीडिएटली पढ़ाई में लग जाओ, टाइम वेस्ट ना करो। आई बिल्कुल मैं रिस्पेक्ट करता हूं उस बात की कि आप टाइम वेस्ट ना करें, बट मेरा मानना यह है कि जब आप इतने टाइम से फाउंडेशन को भाई लिए जा रहे हैं, स्लॉग किए जा रहे हो अपने आप को, तो एक समय आता है यार कि थोड़ा सा अपने को माइंड को रिलैक्स देना रहता है ताकि वापस से चार्ज होके अपन इंजन गर्म करके भागने लग जाए। क्यों भाई, फाइनल तक आपको अपने आप को स्लॉग ही करना है, ये मान के चलो। इस स्लॉग का मतलब ये नहीं है कि आपका जीवन ही खराब है, स्लॉग का मतलब ये है कि आपको कंसिस्टेंटली कमिटेड रहना पड़ता है इस कोर्स के प्रति। हाँ, अपनी चीजें, पर्सनल लाइफ अलग है, अपना करियर अलग है, ये मैनेज करना अपने आप को आना चाहिए। इसके लिए भी मैं बात आगे करूंगा। ठीक है सर, समझ में आ गई यहां तक की बातें। अब अगर मैं आप बात करूं सीए इंटर में जब आप आते हो तो आपको टोटल आठ पेपर रहेंगे, चार पेपर ग्रुप वन के हैं और ग्रुप टू के चार पेपर हैं। मैं अज्यूम करता हूं कि आपका रिजल्ट सत्रह जनवरी के आसपास आ जाएगा। ये किसके लिए है? जिनने अभी दिसंबर 2020 में एग्जाम दिया है। सेकंड साइकिल वालों का बाद में आएगा। ये साफ सेंट्रल काउंसिल मेंबर ने ये बात बोल दी है कि सेकंड साइकिल का रिजल्ट बाद में आएगा, फर्स्ट साइकिल का पहले आएगा। यानी कि अलग अलग आपके रिजल्ट आएंगे। ठीक है सर, ये भी समझ में आ गया। तो अगर मैं बोलूं आपका रिजल्ट जनवरी में आ जाता है, मैं जनवरी का एक छोड़ देता हूं, मतलब पंद्रह दिन, तो फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, बराबर है क्या? अराउंड आपके पास नौ महीने रहेंगे, आठ से नौ महीने आपके पास रहेंगे। ये चार पेपर ये सिंगल ग्रुप वालों के लिए, और डबल जो देना है वो आठ ग्रुप, आठ सब्जेक्ट हो जाएंगे, यानी कि दो ग्रुप में आठ सब्जेक्ट। अब कुछ कॉमन पॉइंट मैं आपको बताना चाहता हूं जो सिंगल और बोथ ग्रुप, ठीक है, जो सिंगल दो चाहे बोथ ग्रुप दो, दोनों के लिए मैं कुछ कॉमन बातें बताना चाहता हूं। सबसे पहली बात, ट्रैप में नहीं फंसना है। अब किस प्रकार के ट्रैप होते हैं आप ये भी समझ के ले लीजिए कि ट्रैप किस प्रकार के हैं। हमारे इंस्टीट्यूट में आठों सब्जेक्ट बेस्ट फैकल्टी पढ़ाती है एक ही छत के अंदर, और अगर आप एक साथ आठों सब्जेक्ट की क्लास ले लेंगे तो शुरू हम पहले फर्स्ट ग्रुप कराएंगे, एक एक करके कराएंगे। साठ सत्तर हजार रुपए की फीस है, मल्टी कलर मैट्स आपको दिया जाएगा, टेस्ट सीरीज कराई जाएगी, बेस्ट फैकल्टी है, हमारे यहाँ ले लो, डिस्काउंट है, लिमकाना ना ढिमकाना, ले लिया आपने। भाई मेरा मानना ऐसा है, मैंने अपने पूरे स्टूडेंट लाइफ से लेके मैं जब तक यहाँ पे जब बना हूं, मेरे को एक भी ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं दिखा है, ये मेरा खुद का मानना है, पर्सनल एक्सपीरियंस है मेरा, जहां तक मैंने पढ़ाई की है जो जो ऑर्गेनाइजेशन से, कि एक छत के अंदर सारी फैकल्टी बेस्ट रहे, एकदम बेस्ट, अपने सब्जेक्ट में तूफान कमांड रहे उसकी, ये मुझे नहीं मिली है। कहीं ना कहीं मुझे एडजस्ट करना पड़ा है। और मेरे भी जो सीए इंटर के बच्चे जिनको मैंने अभी पढ़ाया था, जिनने अभी एग्जाम दिया, उनका भी था सर एक आध सब्जेक्ट कुछ ना कुछ आगे पीछे रहा है। हाँ, मैक्सिमम सब्जेक्ट की फैकल्टी तूफान रहती है मैक्सिमम, लेकिन कुछ एक आध ही सब्जेक्ट में स्टूडेंट का रहता है एज कंपेयर टू बाकी फैकल्टी ना, ये वाली फैकल्टी थोड़ी सी कम पड़ गई, ऐसे हर जगह रहता है। तो ट्रैप में मत फंसिएगा कि हमारे आठों सब्जेक्ट है, चलो अगर आपको सिंगल ग्रुप लगाना है तो आप इस तारीख से पहले अगर एडमिशन ले लेंगे तो आपको दस परसेंट बीस परसेंट डिस्काउंट, कलर्ड मैट, भैया कलर्ड मैट सबके पास है, ठीक है, हर ऑर्गेनाइजेशन अब कलर मैट देता है। मुद्दा ये नहीं कि कलर मैट से पढ़ाई हो रही कि नहीं, मुद्दा ये एग्जाम में कितने कलर आ रहे हैं, तो वो आपको समझ के लेना है। हर फैकल्टी का आपको डेमो मिल जाएगा यूट्यूब के अंदर, तो आप अपनी विजडम से, अपनी बुद्धि लगा के आप लेक्चर का चुनाव करेंगे, ठीक। अब लेक्चर की चुनाव की अगर जब बात आ रही है, भाई मैं CA Intermediate में ग्रुप वन में लॉ पढ़ाता हूं, आपको पता ही है फाउंडेशन में मैं कैसे लॉ पढ़ाता हूं, कुछ बोलने की बात ही नहीं है, सारे बच्चे गवाह हैं फाउंडेशन के। मैं इंटर में कैसे पढ़ाता हूं आपको डिस्क्रिप्शन में उसकी भी डेमो लिंक मिल जाएगी, आप मेरे भी लेक्चर देखो, मेरे से चार चीज पूछो कि सर क्या होगा कैसे होगा, संतुष्ट हो, उसके बाद ही कुछ आगे चीजों को आप करना।
ट्रैप में नहीं फंसना, एक ही जगह आप सारी ले लो, नहीं। अब दूसरी बात यह है कि अनअकैडमी, मेरे को बहुत सारे स्टूडेंट बोले कि सर आप अनअकैडमी में पढ़ाते हैं अभी भी, तो आप ये मई 21 और नवंबर 21 के लिए सीए इंटर का बैच लॉ का कब लाएंगे? मैं बताना चाहता हूं भैया, मैंने अनअकैडमी छोड़ दिया है। मैंने एक ही बैच पढ़ाया था, उसके बाद मैंने अनअकैडमी छोड़ दिया है। अब वहां पे जो मेरे लेक्चर्स रखे हुए हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आपका मई 21 का टाइम तो चाहे नवंबर 20 का, 21 का, तो एक साल हो जाएंगे तब तक, तो वो लेक्चर्स ऑलरेडी आउटडेटेड ही है आप मान लो, क्योंकि अभी कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 आएगा, उसके बहुत सारे चेंजेस हैं जो उसमें नहीं है। वो किन वाले अटेम्प्ट के लिए था जिनका नवंबर 20 में एग्जाम था, तो कहीं ना कहीं वो आउटडेटेड है, एब्सोल्यूट हो चुके हैं वो लेक्चर। तो वो लेक्चर कृपा करके आप ना देखें तो ज्यादा बेटर है, किसी और का देखें तो वो सही रहेगा। मैंने अनअकैडमी छोड़ दिया, अनअकैडमी में मेरा कोई बैच सीए इंटर लॉ का नहीं आने वाला जब तक मैं दोबारा अनअकैडमी ज्वाइन नहीं कर लेता, जिसकी उम्मीद माइनस में है। ठीक है सर, हर फैकल्टी का आपको कम से कम 3 से 4 डेमो लेक्चर लेना है, आप जिसके भी लेक्चर ले रहे जो से भी सब्जेक्ट के, ठीक है। अब क्या होता है बहुत बार भाई डेमो सबका अच्छा लगेगा आपको, डेमो सबका अच्छा लगेगा। मैंने बहुत बार, और आपने भी एक्सपीरियंस किया होगा फाउंडेशन में भी, स्टार्टिंग में बहुत अच्छा था, जब आप एक महीने डेढ़ महीने हो जाते, जब आपको कुछ दिखाई देता अरे यार स्टार्टिंग में तो बहुत अच्छा था, अब ऐसा हो गया। तो आप ना हर फैकल्टी के जो नोन है उसके आपको डेमो लेक्चर्स मिलेंगे। अब जैसे कि मैंने अभी हाल में ही मैराथन लिया था, महा मैराथन सीए इंटर वालों के लिए, 3 चैप्टर लगातार मैंने वहां पढ़ाए 5 घंटे के अंदर, तो आपको 3 चैप्टर में आइडिया हो जाएगा कि यार किस लेवल पे सर पढ़ाते हैं, हर एक एस्पेक्ट को कैसे कवर करते हैं, कि मैराथन ऐसा है तो रेगुलर लेक्चर कैसा होगा, वो आपको आइडिया लग जाएगा। तो हर फैकल्टी के आप 3-4 लेक्चर देखो, खुद समझो कि मेरे को किससे जम रहा है। कई स्टूडेंट ऐसे भाई किसी को ये वाले सर अच्छे लग रहे, किसी को ये वाली मैडम अच्छी लग रही है, बराबर है, ऐसे डिफरेंस आते हैं। तो इसीलिए चौथा पॉइंट है, मेरा दोस्त क्या कर रहा है मैं भी वैसा कर लेता हूं, क्योंकि वो तो अच्छा पढ़ता था मेरे से, तो ऐसा। अरे नहीं बाबा, आपको क्या अच्छा लग रहा है आप ये समझो। अब आपका दोस्त कुएं में कूदेगा तो आप भी कूदोगे क्या कुएं में? नहीं ना। लास्ट एक बात आती है बजट की, कि सर कैसे मतलब समझ में आए कि क्या लें, क्योंकि अगर आप ट्रैप में फंस जाओगे कि भैया एक ही जगह से लोगे, डिस्काउंट के चलते फंस जाओगे, आपको क्वालिटी शायद ना मिले। तो भाई इसके लिए मैं आपको बता रहा हूं, मैं अपने जितने भी स्टूडेंट है ना, मैं कभी उनको गलत गाइड नहीं करता हूं। आप ऐसा करो कि भाई आप ना एक एक एक्सपर्ट फैकल्टी पकड़ो कि भाई ये वाला सब्जेक्ट ये सर अच्छा पढ़ा रहा है, उनका खोजबीन करो, 4-5 लेक्चर देखो। हर एक सब्जेक्ट में जो मास्टर है ना उनके लेक्चर मैंने देखा है किसी के 4000, 5000, 6000, 4 से 6000 के बीच में उनके लेक्चर्स है। कुछ एकदम बड़े फैकल्टी भैया जिनके तो एक एक सब्जेक्ट 15-15 हजार रुपए के। तो भाई जिनके पास उतनी फाइनेंशियल कैपेसिटी नहीं है, मैं आपको बोलूंगा आप अपना बजट समझिए।
मैं बोलूं अगर, मैं अगर बताऊं फर्स्ट ग्रुप या सेकंड ग्रुप, एक ग्रुप 20 से पच्चीस हजार रुपए के बजट में बेस्ट से बेस्ट फैकल्टी मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूं। जितनी फैकल्टी मैं सबको जानता हूं, सबसे मेरे बहुत अच्छे कनेक्शन है। एंड देखो, मेरा कोई किसी के साथ डिस्क्लेमर दे दूं, मैं किसी को प्रमोट नहीं कर रहा हूं, मैं जस्ट आपके भलाई के लिए कि सर मैं किसको रिफर करूं, ये मैं आपको रिकमेंड आराम से कर सकता हूं कि आप इनका लेक्चर ले लो, ये बेस्ट है, इनका ये प्राइस है। और जब मैं रिकमेंड करूंगा डेफिनेटली आपका मैं पैसा वेस्ट नहीं करवाने वाला हूं, आपको मैं अच्छी सी अच्छी क्वालिटी वाले लेक्चर्स कम बजट में मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूं। और ये जितने भी मेरे फेस टू फेस स्टूडेंट है उनको पता है कि इसमें मेरा कोई फाइनेंशियल इंटरेस्ट नहीं है, मैं पैसे के लिए पहले नहीं पढ़ाता हूं, ये मेरा पैशन है इसलिए मैं पढ़ाता हूं, इसलिए मैं सर्व करता हूं। पैसा मेरे लिए सेकेंडरी है कि हाँ कहीं ना कहीं मेरे को पेट पालने के लिए पैसे तो कुछ कमाने पड़ेंगे ना, इसलिए। ठीक है सर, हमको ये सारी चीजें कॉमन पॉइंट समझ में आ गई, ये क्लासेस से रिलेटेड थी। अब मैं अगर आगे बढ़ता हूं, मोड्स ऑफ क्लासेस आपके क्या रहने चाहिए। आप सैटेलाइट क्लास, लाइव क्लास और गूगल ड्राइव और पेन ड्राइव, ये ऑप्शन रहता है। मुझे ये वाला कभी भी समझ में नहीं आया सैटेलाइट वाला। इसमें होता ये है कि सेंटर बना दिया जाता है किसी बड़ी क्लास का, प्रोजेक्टर लगा रहता है, वहां पे क्लासेस चलती रहती है, कोई सर नहीं रहता, कुछ नहीं, बच्चे आ रहे हैं जा रहे हैं, कोई डिसिप्लिन नहीं रहता। ये क्लासेस आपको तब ज्वाइन करनी रहती है जब वो पर्टिकुलर फैकल्टी जिससे आपको पढ़ना है वो सैटेलाइट क्लास में ही पढ़ाता है और कहीं पढ़ाता नहीं, और आपको उनसे ही पढ़ना है, तभी ऑप्शन है। लाइव क्लास की अगर मैं बातें करूं तो लाइव क्लासेस प्रोवाइड करने वाले प्लेटफॉर्म काफी कम है। सब आपको अपने लेटेस्ट लेक्चर ही गूगल ड्राइव या पेन ड्राइव मोड में देते हैं, जो ये वाला मोड है, बराबर है। लाइव क्लास आपको बहुत कम प्लेटफॉर्म में मिलेगी, तो इसके लिए भी मैं वही बोलूंगा, ये नहीं कि लाइव मिल रही है क्लासेस तो आप किससे भी पढ़ लो, आपको उनसे ही पढ़ना है जो आपको उसमें लाइव में अच्छे लगते हैं, वो वाला। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन मुझे लगता है ये वाला, लास्ट वाला। एंड लाइव वाला भी मुझे अच्छा लगता है, बट मैं इसको सेकंड नंबर पे रैंक करूंगा। बताता हूं क्यों, क्योंकि इसमें फ्लेक्सिबिलिटी कम है। जिस टाइम में टीचर पढ़ा रहा है उस टाइम में ही आपको लाइव रहना है, तभी आप डाउट पूछ सकते हो। अब गूगल ड्राइव और पेन ड्राइव में क्या होता है, आप कभी भी अपनी मर्जी से रात को दो बजे तीन बजे कभी भी, और एक स्ट्रेच में आपने चार लेक्चर देख लिए, और जो डाउट आया आपको personal one on one touch आपको व्हाट्सएप में टीचर के ना नंबर मिल जाते हैं, आप उनसे बात कर सकते हैं। तो वो बहुत फ्लेक्सिबल है, बस आपको उसमें यहाँ पे रहना पड़ता है ऑनेस्ट अपने आप से, और डिसिप्लिन होना रहता है कि हाँ भाई मेरे को इतने लेक्चर देखने ही है। वो इंसान जब सीए कर रहा है तो वो सिंसियर रहता ही है। ठीक है सर, अब बात आती है बोथ ग्रुप वालों की कि मैं बोथ ग्रुप वालों को क्या सजेशन देना चाहता हूं। मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप बोथ ग्रुप देना चाहते आप थोड़ी सी छुट्टियां कम लीजिए, आप पंद्रह दिन की छुट्टी लीजिए, दस दिन की छुट्टी लीजिए, लेकिन एक महीने की छुट्टी ना ले ले आप। फर्स्ट ग्रुप वालों के लिए एक महीने की छुट्टी ले आराम से, कोई दिक्कत नहीं। बोथ ग्रुप वाले हैं, मैं आपको बोलूंगा आप उन सब्जेक्ट्स को पहले उठाइए जिसमें अमेंडमेंट्स नहीं आते, जैसा कि कॉस्टिंग, अकाउंट्स, एफएम, ये ऐसे सब्जेक्ट्स हैं इनमें अमेंडमेंट नहीं आते। सर आपने इधर लॉ भी लिखा है, लॉ पे तो अमेंडमेंट आते हैं। बेटा लॉ में कैसे अमेंडमेंट आते हैं मैं आपको बताता हूं। कोई सा क्लॉज हटा दिया, विद इन थर्टी डेज की जगह एटलीस्ट थर्टी डेज बिफोर कर दिया, इसकी जगह अब ये होगा, लिमिट मतलब सिक्सटी डेज में अपने को नाइंटी डेज बता दिया। एकदम बहुत भारी के एकदम अमेंडमेंट नहीं आ जाते लॉ के अंदर। फाइलिंग की जगह वर्ड रजिस्टर यूज कर दिया, होल्डिंग सब्सिडरी में पहले भैया शेयर कैपिटल के थ्रू होल्डिंग सब्सिडरी होती थी, अब वोटिंग राइट के थ्रू होगी, बराबर है। तो इतने बहुत ध्यान देने वाले अमेंडमेंट नहीं आते, इसलिए मैं यहां रखा ये पहला कारण। दूसरा कारण ये है कि ये सारे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, कॉस्टिंग, अकाउंट्स, एफएम, जिसमें कोई चेंज नहीं आता, तो उसके साथ एक अपना थ्योरेटिकल सब्जेक्ट, मेरे को थ्योरेटिकल बोलने में बड़ी तकलीफ होती है लॉ को, क्योंकि थ्योरी नहीं है, कंटेक्स्ट थ्योरी है, लेकिन पढ़ना तो प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन से होता है ना, आपको तो एप्लीकेशन बेस्ड केस स्टडी आती है वहां पे एग्जाम में। तो एक वैसा वाला सब्जेक्ट आपके साथ में रहे तो आपका बैलेंस बना रहेगा। पहले आप इन सब्जेक्ट्स को ले ले, ये होने के बाद आप चले जाइए एडवांस अकाउंट में, टैक्स में, ऑडिट में, ई I S S M में चले जाइए आप, ये भी एक थ्योरी सब्जेक्ट है। तो अब क्या होता है, ये जो एडवांस अकाउंट टैक्स है, टैक्स में जब चेंज आता है भर भर के आ जाता है कभी भी, यहां पे समझने वाली चीज ज्यादा है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ऑडिट में काफी बार चेंज होता है, समझने वाली चीज ज्यादा है। लॉ में जो अमेंडमेंट है उसको इतना ध्यान नहीं देना होता, मतलब इतना घुस के नहीं पढ़ना होता है, याद रखना कि हाँ भाई ये ये हो गया, इस वजह से हुआ है, कारण के साथ। ठीक है सर। तो बोथ ग्रुप वाले आप क्या करो, आप कॉन्फिडेंट इनफ हो, आप टाइम बर्बाद मत करो, आप अपना कॉम्बो बना लो कि भाई स्टार्टिंग के ना दो महीने या तीन महीने का बांट लो कि यार शुरू के डेढ़ महीने में ये दो सब्जेक्ट निपटा लेता हूं या निपटा लेती हूँ, फिर डेढ़ महीने में ये, तो आपका क्या हो जाएगा, तीन महीने में ऑलरेडी चार सब्जेक्ट कवर हो जाएंगे। फिर आपके पास और छह महीने बचे हुए हैं, छह महीने बचे हुए, अब आओ तीन महीने में आप बाकी के सब्जेक्ट कर लीजिए, ये हो गए छह महीने। अब बचेंगे आपके पास तीन महीने, ये तीन महीने आप लग के मचक के रिवाइज करोगे आप, जोरदार। टाइम बचाना है, रैंक लाना है भैया, तीन महीने सेल्फ स्टडीज मस्ट, ये हो गई उनके लिए। बाकी और भी आपको कुछ सजेशन चाहिए होगा, ये नंबर दिया हुआ है, आप उससे मेरे से संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, अब बात आती है सर मेरे सब्जेक्ट की, जो पेपर नंबर टू है ग्रुप वन का। दुनिया के मैसेज, सर सीए इंटर के लेक्चर कैसे बुक करें, आपके लॉ का लेक्चर कहां से अवेल होगा, कितने का है, वगैरह वगैरह। तो मैं आपको बता दूं, सेम मेरा पैटर्न रहता है, मेरे पास हैंड रिटन नोट्स बहुत तूफान होते हैं, आपको पता है फाउंडेशन में कलर्ड बुक रहेगी, प्रैक्टिस बुक भी रहेगी जो फाउंडेशन में भी थी, जिसमें अपन तूफान तरीके से क्वेश्चन ही प्रैक्टिस करते हैं, जिसके बाहर से कुछ आया नहीं। फाउंडेशन में आप लोग जानते ही हो, मेरे को कुछ बोलने की जरूरत नहीं है। टोटल लेक्चर्स कितने रहेंगे, सत्तर से अस्सी लेक्चर रहेंगे। सर स्पेसिफिक क्यों नहीं बता रहे हो? भैया लेटेस्ट लेक्चर देते तो हर बार जब अपन लेक्चर देते तो कुछ इंप्रूव होता है, कभी लेक्चर कम बन जाते, कभी ज्यादा बन जाते, तो डिपेंड करता है हर बार के लेक्चर में। तो सत्तर से अस्सी लेक्चर रहेंगे, अप्रोक्सीमेटली वन ट्वेंटी आवर्स, एक सौ बीस से एक सौ तीस आवर्स के बीच में रहेंगे।
डेमो देखना था कई लोग को, भैया रिसेंट में मैंने अभी महा मैराथन लिया था सीए इंटर के लिए, तीन चैप्टर पांच घंटे में लगातार पढ़ा है। आप अभी देख लोगे ना तो खून में आज उतर जाएगा सीए इंटर, ये मेरी गारंटी है। मैं कभी भी कोई डंके की चोट में ही बात करता हूं, मैं श्योर नहीं हूं तो मैं आपको बोलता भी नहीं हूं। आप जाके डेमो में लेक्चर आप देख सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। सर कैसे मिलेंगे? बेटा ये आपको रिकॉर्डेड भी मिलेंगे और एक लाइव वाला ऑप्शन है। तो पहले मैं रिकॉर्डेड की बात करता हूं, लाइव में थोड़ी सी किंतु परंतु है, समझिएगा। तो रिकॉर्डेड में आपको दो ऑप्शन रहता है, एक होता है गूगल ड्राइव और पेन ड्राइव, और एक होता है मोबाइल बेस्ड एप्लीकेशन। तो सर ये वाला ऑप्शन किसके लिए? मोबाइल बेस्ड एप्लीकेशन का मतलब Arjun Chhabra Tutorial का एक एप्लीकेशन है जिसको आप डाउनलोड करें और यूट्यूब में जैसे आप लेक्चर देखते हो वैसे आप मोबाइल में देख सकते हो, ऑनलाइन भी, और आप उसको डाउनलोड भी कर सकते हो मोबाइल एप्लीकेशन में। सर ये वाला ऑप्शन किसके लिए? अब ये वाला ऑप्शन उनके लिए है जो लैपटॉप या डेस्कटॉप में देखना चाहते हैं गूगल ड्राइव के थ्रू। गूगल ड्राइव के कब? जब आपको पेन ड्राइव नहीं चाहिए लेक्चर के, हम आपको लिंक शेयर करेंगे, आप खुद ही डाउनलोड कर लोगे और खुद ही लैपटॉप डेस्कटॉप में चला लोगे। अब जिनको डाउनलोड का नाटक है या बोले इंटरनेट ज्यादा नहीं है हमारे घर में, आपके पास पेन ड्राइव का ऑप्शन होता है। तो ये दोनों ऑप्शन किसके लिए हैं? लैपटॉप और डेस्कटॉप के लिए। नीचे वाला ऑप्शन किसके लिए है? मोबाइल वालों के लिए, कि भाई आप मोबाइल बेस्ड में देख सकते हैं। अब इसमें प्राइसिंग की अगर मैं बात करूं, प्राइस की अगर मैं बात करूं, तो अगर आप गूगल ड्राइव या मोबाइल बेस्ड एप्लीकेशन यानी कि डेस्कटॉप या लैपटॉप आप या मोबाइल में जिसमें भी लें, आपको सिर्फ लिंक चाहिए लेक्चर्स की, मोबाइल में तो आपको लिंक की भी जरूरत नहीं है, यूट्यूब के जैसे दिखेगा, और आपको हार्ड कॉपी वॉपी नहीं चाहिए, आपको पीडीएफ में काम चल जाएगा, आप खुद ही अपने घर के आसपास कहीं से प्रिंट करा लेंगे। छह हजार रुपए की प्राइस है। गूगल ड्राइव या मोबाइल, यानी कि आपको लेक्चर तो चाहिए लेकिन साथ में ना आप बोले हमको पेन ड्राइव नहीं चाहिए सर, आप एटलीस्ट हमको हार्ड कॉपी नोट्स भिजवा दो, लेक्चर का हम अपने हिसाब से देख लेंगे। मोबाइल में देखना है तो डाउनलोड तो करना नहीं, अपन ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों देख सकते हैं। गूगल ड्राइव में अगर देखना है तो डाउनलोड हम खुद कर लेंगे। इस तरह पांच सौ रुपए एक्स्ट्रा हो जाएगा, छह हजार पांच सौ। गूगल ड्राइव क्लासेस या मोबाइल में आपको लेक्चर चाहिए लेकिन आपको हार्ड कॉपी नोट्स भी चाहिए, साथ में पेन ड्राइव भी चाहिए, आपको डाउनलोड नहीं करना है, आपको डाउनलोड नहीं करना है। तो यहाँ पे मैं गूगल ड्राइव को काट ही देता हूँ, बाय मिस्टेक यहाँ से मैंने लिख दिया गूगल ड्राइव वाला ऑप्शन ही नहीं, क्योंकि हम आपको पेन ड्राइव भेज रहे हैं। तो ये पेन ड्राइव आपको मिलेगी, हार्ड कॉपी नोट्स मिलेगा, ये आएगा आपका सेवन थाउजेंड रुपीज का। ठीक, अब एक ऑप्शन मैंने और बताया था लाइव का, इसके लिए मैं श्योर नहीं हूं, मेरा ऑलरेडी एक सीए इंटर का लाइव बैच चल रहा है, लेकिन ये लाइव बैच में क्या होता है, मेरे बहुत सारे ऑब्लिगेशन होते हैं, बहुत सारी जगह मुझे लेक्चर लेना होता है, तो इसके लिए मैं श्योर नहीं हूं। इसके लिए मेरे को कुछ मिनिमम स्टूडेंट्स चाहिए होते हैं कि कम से कम इतने हो तो मैं अपना लाइव दे दूं, इसलिए मैं श्योर नहीं हूं। प्राइस सेम रहेगा इसका भी, कि यानी आपको घर पे हार्ड कॉपी भेजवा देंगे, बराबर है क्या, और लाइव लेक्चर आप अटेंड करोगे, सेम प्राइस रहने वाला है, बराबर। इसके लिए मैं चाहता हूं कि आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं कि भैया किसको किसको लाइव चाहिए सर, कि हमको लाइव चाहिए तो मेरे को एक आइडिया लगे कि काफी स्टूडेंट है तो मैं लाइव ले सकता हूं, मैं एक टाइम कमिट कर सकता हूं। ठीक है, इसके अलावा भैया टेस्ट सीरीज में लेने वाला हूं कम से कम मिनिमम पांच। आपको पूरा स्केड्यूल बताया जाएगा कि आपको कब कौन सा चैप्टर कितने दिन में और पूरा लॉ का कोर्स कब खत्म करना है। कम से कम मैं आपकी पांच टेस्ट सीरीज लूंगा, पांच मॉक टेस्ट लूंगा मैं आपके एग्जाम के पहले लॉ वाले पेपर के लिए। ठीक है सर, ये इसके साथ इंक्लूडेड, इसकी कोई अलग से चार्जेस नहीं है। और मैंने मिनिमम पांच बोला है, ये शायद ज्यादा भी हो जाए अगर आप लोग का रिस्पॉन्स उसमें बहुत अच्छा रहेगा। जैसे लॉ में अपन ने तूफान मचाया, अपन इंटर में भी तूफान मचाएंगे। अब कई बच्चों का ऐसा है कि सर आपका क्वालिफिकेशन क्या है, आप क्या क्या कर रहे हैं, क्या एक्सपीरियंस है। कई बच्चों को पता है, कई को नहीं पता है। तो भैया मेरा नाम है सी एस Arjun Chhabra, तो मेरे पास सी एस की एक प्रोफेशनल डिग्री है, मैंने बैचलर की बैचलर ऑफ लॉ भी हूं, मैं मास्टर ऑफ लॉ भी हूं, मैंने एलएलबी भी किया है, एलएलएम भी किया है, एंड मैं छत्तीसगढ़ सिविल जज के लिए प्रिपेयर कर रहा हूं बहुत डेस्परेटली, जिसके लिए मेरे को टाइम नहीं मिल रहा है क्योंकि मैं आपको ज्यादा सर्व करने में लगा हूं, बट कहीं ना कहीं मैं उसको मैनेज करने की कोशिश कर रहा हूं। मैं कहां पढ़ाता हूं? तो वैसे तो मैं फेस टू फेस पुणे की एक बहुत बड़ी रिनाउंड क्लास में पढ़ाता हूं। मेरी जो खुद की क्लासेस है वो है Arjun Chhabra Tutorial, जिसमें आप अभी देख रहे हैं। ठीक है सर। सर आप किसको पढ़ाते हो? तो मैं आपको बता दूं, मैं सीए में फाउंडेशन, इंटर, फाइनल तीनों लेवल पे ही मैं पढ़ाता हूं लॉ। सीएस एग्जीक्यूटिव में पढ़ाता हूं दो सब्जेक्ट, कंपनी लॉ और economic business and commercial law. CMA में भी मैं फाउंडेशन, इंटर और फाइनल में पढ़ाता हूं लॉ। ये तो तीनों हो गए प्रोफेशनल कोर्स। एलएलबी वाले स्टूडेंट्स को मैं business laws and corporate laws पढ़ाता हूं। ठीक है सर, आप कब से पढ़ा रहे हो? मैं पिछले सात साल से इस मार्केट में हूं, पिछले सात साल से मैं इस टीचिंग करियर में हूं, सात साल का एक्सपीरियंस है मुझे। ठीक, मैं अब आपको यह बताना चाहता हूं, ये मेरे हिसाब से कोई मैटर वाली बात नहीं है, ये मुझे कोई मैटर नहीं करती, क्योंकि ये ये बताती है कि मैं पढ़ाई लिखाई में कैसा हूं, मेरे पास क्या-क्या डिग्री है। अब मेरे को एक बात बताओ, कितने सारे आपने टीचर्स देखे हैं, कितने लोग रैंक लाते हैं अपने प्रोफेशनल कोर्स में, तो क्या जितने लोग रैंक लाते हैं क्या वो लोग पढ़ाते हैं क्या? उनसे बेस्ट तो फिर कोई पढ़ा ही नहीं सकता वाली बात है। तो ऐसा होता है कि हर एक प्रोफेशनल किसी पर्टिकुलर चीज के लिए बना होता है। मैं जब ये सारी चीजें किया, मेरे को टीचिंग में इंटरेस्ट था तो मैं टीचिंग में आ गया। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास डिग्री नहीं है, वो सीए कर रहे थे, बन नहीं पाए, सीएस कर रहे थे, नहीं बन पाए, बट फिर भी बहुत तूफान पढ़ाते हैं। तो ये डिग्रीज मैटर नहीं करती, डिलीवरी मैटर करती है कि सामने वाला पढ़ाता कितना अच्छा है। इसीलिए मैंने आपको बार-बार बोला, आप कोई भी फैकल्टी के पहले आप डेमो लेक्चर्स देखिए, ट्रैप में ना फंसिए कि भाई आप को हम डिस्काउंट दे देंगे, मल्टी कलर्ड मैट दे देंगे, हम आपको एक ही छत के अंदर पूरा करवा देंगे, हम आपका तीन महीने में कोर्स करवा देंगे, छह महीने रिवाइज चलेगा। ये सारी बातें होती है मार्केट में। आप ये सारी चीजों को देखें, समझें, अपना विजडम इस्तेमाल करें और फिर करें। मेरे जितने स्टूडेंट उनको पता है मैं कभी भी कोई ट्रैप में नहीं फंसाता, मैं जो बोलता हूं वो है।
तो आपको मैं एक बात बताना चाहता हूं इसके लिए, आपको पता है कि सीए फाइनल का जो मेरा प्रोडक्ट है वो आज से नहीं पिछले डेढ़ साल से रेडी है मेरा सीए फाइनल का प्रोडक्ट, बट उसमें ना बीच बीच में बहुत सारे अमेंडमेंट है, तो मैं चाहता हूं उसका मैं पूरा लेटेस्ट लेक्चर रिकॉर्ड करूं और फिर दूं मैं, बट मैं वो कर क्यों नहीं पा रहा हूं फाइनल का, क्योंकि मेरे पास फाउंडेशन और इंटर की इतने ज्यादा स्टूडेंट्स है कि मैं इनको ही सर्व करने में थक जाता हूं, फाइनल का मैं टाइम ही नहीं निकाल पा रहा हूं। तो स्टूडेंट्स मेरे को ये बोलते हैं सर आप फाइनल के लेक्चर दे दो, आप अमेंडमेंट ना हमको फोन में व्हाट्सएप में हम पूछेंगे तो बता देना, अमेंडमेंट हम खुद ही क्रॉस चेक कर लेंगे। मैं बोला नहीं दे सकता, मैं बिल्कुल नहीं दूंगा वो लेक्चर में। तो आपको कोई भी डाउट है इससे रिलेटेड कि सर बाकी सब्जेक्ट्स का आप हमको रिकमेंड कर दो, सर कौन सी फैकल्टी से ले, क्या करें, हमारा बजट इतना है, डेफिनेटली आप मेरे को व्हाट्सअप कर सकते हैं, जो नंबर दिख रहा है six two six two six two one four three eight में, वहां पे आपकी मैं पूरी कोशिश करूंगा कि एक एक की क्वेरी में रिप्लाई करूं। कृपा करके आप प्लीज कॉल ना करें, या तो आप मैसेज भेजें या तो आप वॉइस नोट भेजें, मेरे को जब टाइम मिलेगा मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। अब यहाँ पे जो मेरे सब्जेक्ट्स हैं जिसका आप पूछ रहे थे कि कैसे अवेल करना है, तो इनका क्या रहेगा पेमेंट का हिसाब। अगर आपको मोबाइल बेस्ड एप्लीकेशन में देखना है डेफिनेटली आप एक बार हमको कॉल कर लीजिए, सारी चीजें समझ लीजिए। मोबाइल एप्लीकेशन में ही पेमेंट का ऑप्शन है, वहीं पेमेंट हो जाएगा, वहीं आपका लेक्चर मिल जाएगा। आपको अगर लैपटॉप या डेस्कटॉप में देखना है, यानी कि आपको गूगल ड्राइव या आपको पेन ड्राइव चाहिए, तो आप मोबाइल से बुक ना करें, आप six two six two six two one four three eight में कॉल करें, बराबर इंक्वायरी करें, संतुष्ट होए, अपने आप को संतुष्ट करें। हम आपको अकाउंट डिटेल्स भेजेंगे, आप पेमेंट करेंगे, आप अपनी डिटेल बताएंगे, आपका नाम क्या है, फाउंडेशन कब क्लियर किया और आपका ईमेल आईडी क्या है, हम आपको फिर सारी चीजें एड्रेस में, आपको पेन ड्राइव चाहिए तो आपके एड्रेस में सेंड कर देंगे, गूगल ड्राइव का है तो आपको ईमेल में आपको लिंक शेयर कर देंगे। सो, ये मुझे पूरी बातें बतानी थी सारे के लिए। अब लास्ट एक बच्चा बचता है कि सर जो डाउटफुल है, जो डाउटफुल है वो क्या है, मैं आपको बताना चाहता हूं बेटा। देखो इस बार फाउंडेशन में ऑप्ट आउट करने वाले परसेंटेज सिंगल डिजिट में पांच से सात परसेंट लोगों ने बस ऑप्ट आउट किया। तो जो डाउटफुल है भाई आपका रिजल्ट आ जाएगा कब, सत्रह जनवरी को। अब देखो जनवरी में अगर रिजल्ट आया और डाउटफुल खुदा ना खास्ता अगर आपका रिजल्ट बिगड़ जाता है, आपको वापस से फाउंडेशन देना है, हिम्मत नहीं हारना है। आपको हिम्मत लाने में एक आध महीने लग जाएंगे, जनवरी ऐसे निकल जाएगा। आप फरवरी फरवरी में इंजन गर्म करेंगे तो फरवरी, मार्च और अप्रैल ये तीन महीने रहते हैं। तो इंजन गर्म करने में मैं बोलता हूं और पंद्रह दिन लगेंगे, क्योंकि जनवरी का तो यूं ही निकल जाएगा डिमोटिवेशन में कि अब मैं क्या करूं, करूं कि नहीं करूं, फिर कहीं से आपको कोई मोटिवेशन देगा कि नहीं कर ले, कुछ नहीं होता। तो आपके पास हार्डली ना फिर दो महीने या ढाई महीने बचते हैं। अगर आप डाउटफुल हो कि मैं पास होऊंगा कि नहीं होऊंगा, मैं बोलूंगा वापस से फाउंडेशन को रिवाइज करना शुरू कर दो।
बोलने में मेरे को बुरा लग रहा है, बट मैं आपको बोलूंगा आप रिवाइज करना शुरू कर दो, इसमें कुछ आपका बिगड़ेगा नहीं। आप अगर फॉर्चुनेटली पास हो जाते हो क्योंकि आप डाउटफुल हो, तो आपको फाउंडेशन का जो मैं बोलूंगा कुछ बेसिक जो रहेगा वो आपको इंटर में काम आएगा, कभी भी वो व्यर्थ नहीं जाएगा, आपका बेसिक काम आएगा। अगर आप फेल हो जाते हो तो एटलीस्ट आपको ये रहेगा कि हाँ यार मैंने टाइम वेस्ट नहीं किया, मैंने सर की बात सुनी थी तो मैं थोड़ा थोड़ा रिवाइज करते रहता था, तो आपको पता रहेगा थोड़ा थोड़ा करता था तो पंद्रह बीस दिन में तो मैंने एक आधी सब्जेक्ट निपटा ही रखा है, या थोड़ा थोड़ा मेरे को सबको आता ही है, मेरे को अब वापस से एग्जाम देना है। So that's all from my side. ये मेरे को एडवाइस आपको करनी थी। इसके अलावा आपको कोई भी डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि सर इसके ऊपर वीडियो बनाएं या इसके ऊपर सुझाव दें, मैं बिल्कुल उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा, सुझाव दूंगा। आप बोले कि सर हमको टीचर्स के रिकमेंडेशन का आप हम एक वीडियो बना दें, जूम का जूम मीटिंग ले ले पर्सनली, मैं वो भी कर लूंगा। आपको जो भी रिक्वायरमेंट है आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं फाउंडेशन वाले स्टूडेंट को जितना गुमराह होने से बचा लूं, जितनी मैं आपको हेल्प कर पाऊं, जितना मैं आपको सही रास्ते में ले जाऊं, मैं जितना आपका फायदा करवा सकूं उतना मैं करवा के लूंगा और उतनी मेरे को खुशी होगी। और ये मैं दिल से आपके लिए बात बोल रहा हूं। देखा है फाउंडेशन में मैंने आपके लिए बहुत कुछ किया और मैं आगे भी करूंगा, आपके सीए बनने के बाद भी मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा। तो आपको जो भी रहे आप इस नंबर पे मैसेज या वॉइस नोट भेज सकते हैं, तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता दें कि आपको और किस चीज के लिए सुझाव चाहिए। That's all from my side. This side CS Arjun Chhabra signing off until we meet again.